गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम पशुओं के घरों के बारे में जानेंगे। हम पशुओं को कहाँ देख सकते हैं? भिन्न भिन्न पशुओं को अलग अलग स्थानों में देखा जा सकता है। कुछ जानवर ज़मीन पर रहते हैं, जैसे गाय, हिरन और शेर ज़मीन पर रहते हैं। कुछ जानवर पेड़ों पर रहते हैं, जैसे बंदर पेड़ पर रहते हैं और कुछ पानी में रहते हैं, जैसे मछली, व्हेल आदि। कुछ जानवर ज़मीन और पानी दोनों में रह सकते हैं, जैसे कि मेंढक यानी फ्रॉग। आप उसे कभी ज़मीन पर इधर-उधर फुदकते हुए देख सकते हैं और कभी उन्हें झीलों और तालाबों में देखा जा सकता है। है ना गजब की बात? शेर कहाँ रहता है? निश्चित रूप से हमारे घरों में तो नहीं है ना? तो ये जानवर कहाँ रहते हैं? कुछ जानवर जंगल में रहते हैं, जैसे कि शेर, बाघ, चीता, भेड़िया आदि। कुछ जानवर हमारे साथ हमारे घरों में रहते हैं, जैसे कि कुत्ते और बिल्लियाँ। कुछ जानवर खेतों में रखे जाते हैं, जैसे कि मुर्गियाँ, भेड़ और बकरी। वह जानवर जो जंगलों में रहते हैं उन्हें wild animals यानी जंगली जानवर कहा जाता है। इसलिए tiger एक जंगली जानवर है। जो पशुओं को घरों या खेतों में रखा जाता है उन्हें पालतू पशु यानी डोमेस्टिक एनिमल्स कहा जाता है, जैसे कि बकरी, गाय, बिल्ली और कुत्ता, ये सब पालतू पशु है। पशुओं के लिए घर कौन बनाता है? कुछ पशु हमारे द्वारा बनाए घरों में रहते हैं हम मनुष्यों के साथ, जैसे मुर्गियाँ दड़बे में यानी कूप में रहती है। जैसे कि हमने कहानी में देखा था, मुंगेरीलाल मुर्गियों को एक कूप में रखता है। भेड़ बकरियों के घर को बाड़ा या पेन कहा जाता है। जैसे कि कहानी में हमने भेड़ बकरियों को मुंगेरीलाल के बाड़े में देखा था। गाय या भैंसों के रखने की जगह को शेड कहा जाता है। हमने देखा था ना, मुंगेरीलाल की सारी गाय भैंसे शेड में रखी थी।
घोड़ों को अस्तबल या stable में रखा जाता है। याद है आपको मुंगेरीलाल अपने घोड़े जिससे उसकी गाड़ी हाँकता था, उसे एक अस्तबल यानी stable में रखता था। कुत्तों के घर को कैनल कहा जाता है। मुंगेरीलाल ने भी अपने पालतू कुत्ते के लिए एक छोटा सा प्यारा सा कैनल बना के रखा था, है ना? पर जंगली जानवरों के लिए घर कौन बनाता है? हम इंसान तो नहीं बनाते ना रे बाबा, डर लगता है। कुछ जानवर अपना घर खुद ही बनाते हैं, जैसे मकड़ी अपने रहने के लिए जाल खुद ही बुनती है। पक्षी घास, पत्तियां, रुई, ऊन आदि से अपना घोंसला बनाते हैं जिसमें वे और उनके बच्चे सुरक्षित रहते हैं। उसे नेस्ट भी कहते हैं। मधुमक्खी रहने के लिए छत्ता बनाती है यानी हाइव। खरगोश जमीन के अंदर अपना बिल यानी बरो बनाता है। कुछ जानवर अपने घरों का निर्माण ही नहीं करते, वे प्राकृतिक घरों में रहते हैं। वह खुद के लिए प्रकृति में उपयुक्त स्थानों को खोजकर वहां रहते हैं, जैसे सांप एक गड्ढे में यानी होल में रहता है। यहाँ तक कि चूहा भी गड्ढे में रहता है। क्या आप जानते हैं जंगल का राजा शेर, उसका घर कहाँ होता है? शेर के घर को डेन या मांद कहते हैं। वास्तव में यह एक पत्थरों की गुफा होती है जिसमें शेर अपना घर बना लेता है। इसी तरह भालू भी मांद में यानी डेन में रहते हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा, कुछ जानवरों का घर ही नहीं होता, वे जंगल में घूमते रहते हैं, जैसे कि ज़ेबरा, हाथी और गोरिल्ला। तो हमने देखा अलग-अलग जानवर अलग-अलग तरह के घरों में रहते हैं। कुछ जानवर प्राकृतिक घर में रहते हैं, जैसे कि सांप बिल में रहता है। कुछ जानवर अपना घर बनाते हैं, जैसे चिड़िया घोंसला बनाती है।
कुछ जानवर हमारे बनाए घरों में रहते हैं, जैसे कि खेत में गाय शेड में रहती है। घर अलग-अलग तरह के होते हैं, पर सभी जानवरों को घर एक जैसे कारणों के लिए चाहिए। वो क्या है? उन्हें आराम करने और सोने की जगह की ज़रूरत होती है। उन्हें अपने बच्चों को सुरक्षित रखना होता है। घर उन्हें गर्मी, सर्दी, बारिश, हवा और दूसरे जानवरों से बचाता है। तो अगली बार जब आप कोई भी जानवर का घर देखें तो उसे तोड़िएगा नहीं, वह किसी का घर है। तो आपको मज़ा आया होगा अलग-अलग जानवरों के घर देख के। फिर और जानवरों के बारे में सीखेंगे। आज के लिए इतना ही बच्चों, बाय बाय।